नमस्कार दोस्तों, how to respond faceless appeal notices, because Bharat सरकार ने पच्चीस सितंबर दो हज़ार बीस से इनकम टैक्स की अपील्स जो कि cit appeals में की जाती हैं सर, क्योंकि that is the first stage of appeal, उसके प्रोसेस को फेसलेस अपीलेट स्कीम में कन्वर्ट कर दिया। तो ये फेसलेस अपीलेट स्कीम में अगर किसी व्यक्ति ने अपील करी हुई है ऑलरेडी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास, तो उसे अपने केस का स्टेटस कैसे पता करना है, उसे अपना रिस्पॉन्स कैसे देना है, ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर के रूप में ये वीडियो आपके लिए प्रस्तुत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में तीन मुख्य बिंदु आपके साथ डिस्कस करूंगा। How to check status of appeal online, how to respond faceless appellate proceedings and other points which are also important to you in facing the faceless appellate proceedings. तो दोस्तों, सबसे पहली बात, how to check status of an appeal which you have already filed. यानी मैं मान के चल रहा हूं कि आपने फॉर्म पैंतीस में online appeal फाइल कर दी है और अब आप अपना लॉगिन खोल करके अपनी अपील का स्टेटस चेक करना चाहते हैं कि मेरी अपील पेंडिंग है क्या, यानी मेरी कोई हियरिंग तो नहीं आई। तो आप सर ई प्रोसीडिंग का ऑप्शन पर क्लिक करें। जैसे ही आप प्रोसीडिंग के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके पैन नंबर के सामने कौन से असेसमेंट ईयर के लिए यहां पर जैसे for an example first appellate proceeding लिखा है सर, यानी आपकी फर्स्ट स्टेज की अपील cit appeal के पास पेंडिंग है, ये लिखा आ जाएगा। साथ ही दोस्तों, अगर ये स्टेटस ओपन है तो वो भी आपको दिख जाएगा। अगर ये पर्टिकुलर प्रोसीडिंग की कोई लिमिटेशन डेट है, यानी प्रोसीडिंग यहां तक खत्म होनी है या ऑलरेडी क्लोज हो गई, उसकी डेट आ जाएगी। क्योंकि मैं यहां पर मान के चल रहा हूं अभी प्रोसीडिंग पेंडिंग है, इसलिए क्लोजर डेट का यहां प्रश्न नहीं उठता। अगर आप किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट को, किसी कंपनी सेक्रेटरी को, किसी सी एम ए को, किसी टैक्स एडवाइजर को यहां पर जोड़ना चाहते हैं अपनी ओर से जवाब देने के लिए, तो आप उनको भी सर यहां पर ऐड कर सकते हैं। अब महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि आपको यह चेक करना है कि क्या सर मेरे पर्टिकुलर केस में कोई नोटिस तो नहीं आ गया। तो आप क्या करिए दोस्तों, बड़े ध्यान से समझना मेरी बात को, जहां पर यह चीज दिख रही है फर्स्ट अपीलेट प्रोसीडिंग, यहां जाकर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, तो जैसे ही दोस्तों आप क्लिक करेंगे, आपके सामने एक नोटिस या कम्युनिकेशन नंबर, अगर कोई पर्टिकुलर नोटिस ऑलरेडी इशू हो गया है वो अपीयर होगा। ये नोटिस कौन से सेक्शन में है सर? इनकम टैक्स एक्ट में जनरली section दो सौ पचास में अपीलेट नोटिस इशू होता है cit appeal से। वो किस दिन इशू किया गया और आपके रिस्पॉन्स की डेट आपको क्या दे दी गई है वो बता दिया जाएगा। अब आपके लिए क्या है सर, दो महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये जो नोटिस आया वो क्या है, उसके लिए तो आपको यहां क्लिक करना है, और अगर नोटिस का रिस्पॉन्स आपको देना है तो आपको सबमिट पर क्लिक करना है। ठीक है, तो ये दो पॉइंट सर आपको ध्यान रखने हैं जब आप ऑनलाइन किसी पर्टिकुलर अपील का जवाब देने जा रहे हैं तो।
तो अगर दोस्तों आपने नोटिस पर क्लिक किया है तो आपका नोटिस का ये जो कम्युनिकेशन नंबर के साथ है, ये पर्टिकुलर नोटिस जो आप यहां पर रेड में देख रहे हैं, ये एक पी डी एफ फाइल है, यानी ये एक अटैचमेंट है। आप अगर इस पर्टिकुलर अटैचमेंट को खोलेंगे सर, तो जो आपको फिजिकल नोटिस इशू हुआ है ऑनलाइन, वो नोटिस को आप खोल के पढ़ सकते हैं कि अच्छा इसमें क्या मैसेज लिखा है, ये मैसेज डिपार्टमेंट ने भेजा है, आपके कौन से मेल I D पर भेजा है, ये नोटिस अंडर section दो सौ पचास है, यहाँ आपका नाम लिख करके डिपार्टमेंट कह रहा है साहब दो सौ पचास में हमने इस असेसमेंट ईयर के लिए आपको नोटिस दे रखा है, आपको जो भी जवाब दाखिल करना है आप जवाब सबमिट करिए। अब जैसे ही मैंने बोला सर पी डी एफ फाइल पर आप क्लिक करेंगे तो आप पी डी एफ फाइल पर क्लिक करते ही एक नोटिस आपको सामने दिखेगा कि देखिए for an example Government of India, Ministry of Finance, Income Tax Department, National Faceless Appellate Centre N F A C Delhi की ओर से ये पर्टिकुलर असेसी पर नोटिस अंडर section दो सौ पचास जारी हुआ है। ठीक है, डिन यानी डॉक्यूमेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर क्या है फॉर ऑथेंटिसिटी, किस दिन को जारी हुआ, अपील नंबर आपका क्या है, असेसमेंट ईयर क्या है, और यहाँ एज एन अपीलेंट आपको बोला गया है सर कि आप इस इस मैटर पर अपना जवाब दीजिए। इस नोटिस के कुछ और भी कंटेंट है सर, जब आप उसे पूरा पढ़ेंगे तो आपको ये ज्ञात होगा कि डिपार्टमेंट आपसे फाइनली क्या रिस्पॉन्स मांग रहा है। अब जो पहले दोस्तों मैंने आपसे बोला था कि सबमिट का भी रिस्पॉन्स आपको क्लिक करना है, यानी जब आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आप जो रिस्पॉन्स डिपार्टमेंट को देना चाहते हैं अपनी फेसलेस अपील पर, वो आपको सबमिट करने का मौका मिलेगा। यहां आपका पैन नंबर, आपकी प्रोसीडिंग सी I T appeal की आई, असेसमेंट ईयर कौन सा है सर, डिपार्टमेंट ने कौन सा कम्युनिकेशन दिया था आपको, यानी नोटिस का नंबर और section दो सौ पचास में। अब देखिएगा ध्यान से सर, आपको दो मौके मिल रहे हैं, या तो आप पार्शियल रिस्पॉन्स दीजिए या फुल रिस्पॉन्स दीजिए। आप किसी एक को सेलेक्ट करेंगे। अब पार्शियल और फुल रिस्पॉन्स में क्या फर्क है सर? अगर आप अपनी अभी बात पूरी नहीं रख रहे हैं, कुछ बात आप अपना रखना चाहते हैं और कुछ समय और लेना चाहते हैं, तो आप यहां पार्शियल रिस्पॉन्स को क्लिक करिए। और अगर आप अपनी पूरी बात एक साथ डिपार्टमेंट के सामने ऑनलाइन फेसलेस अपील में सबमिशन के रूप में रखना चाहते हैं तो आप फुल रिस्पॉन्स को क्लिक करें। साथ ही साथ सर, ये फेसलेस अपील के प्रोसेस में आपको अटैचमेंट लगाने की भी एक परमिशन है कि आप अपने अपील के सपोर्ट में जो जो डॉक्यूमेंट अटैच करना चाहते हैं वो यहां पर पी डी एफ फॉर्मेट में आप अटैच करते जाइए। जब आप इन्हें अटैच करेंगे, यहां आपको एक डिक्लेरेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप डिक्लेरेशन क्लिक करेंगे ये आपको सबमिट करने का ऑप्शन दे देगा। तो दोस्तों ये मानते हुए कि आपने अपना अपीलेट सबमिशन पार्शियल रिस्पॉन्स के रूप में या फुल रिस्पॉन्स के रूप में कर दिया, आइडियली मैं हमेशा आपको एडवाइस करूंगा कि आप किसी कंसल्टेंट के थ्रू ही अपनी एडवाइस करें, लेकिन ऐसा जरूर नहीं है। अगर आपका प्लेन केस है, आपको लगता है मैं अपनी पैरवी खुद कर सकता हूं, तो आप स्वयं भी ऐसा पर्टिकुलर पैरवी कर सकते हैं। आपको कुछ और पॉइंट सर जो यहाँ काम आ सकते हैं मैं बताना चाहता हूं। What are the attachments to be enclosed, क्या अटैचमेंट सर आपको यहाँ पर अपने सबमिट करने हैं, यानी जो जो डॉक्यूमेंट सर आपके सपोर्ट में है अपील में, जैसे I T O ने कोई डिडक्शन डिसअलाउ कर दिया तो आप उस डिडक्शन के सपोर्ट में क्या क्लेम बोलते हैं, आप कोई पर्टिकुलर जजमेंट की कॉपी लगाना चाहते हैं, आप किसी पार्टी का बयान लगाना चाहते हैं, आप वो डॉक्यूमेंट अटैच करें। Are you filing a request for additional evidence admission? As an assessee sir ये बात समझना बहुत जरूरी है कि अगर आप कोई डॉक्यूमेंट असेसिंग ऑफिसर के पास नहीं रख पाए तो सरकार आपका वो पर्टिकुलर एविडेंस को जो कि I T O के सामने रखना चाहिए था, सी I T appeal के सामने रखने की जनरली पावर नहीं देती। लेकिन सर आप यदि ये कहते हैं साहब मेरी परिस्थितियां ऐसी थी कि मैं सी I T appeal के सामने अपने साक्ष्य नहीं रख पाया प्रॉपरली क्योंकि टाइम कम था या उन्होंने मुझे मौका नहीं दिया या मैं किसी वजह से प्रतिबंधित था, तो ऐसी परिस्थिति में आपको एडिशनल एविडेंस रखने का भी एक रिक्वेस्ट करने का मौका ऑनलाइन मिलेगा। साथ ही दोस्तों हम इसे टेक्निकली बोलते हैं एडिशनल ग्राउंड ऑफ अपील लेना। क्या एक असेसी, जैसे क्या होता है सर जब हम अपील करते हैं तो उसमें तीन चार पांच जितने मेरे आधार होते हैं जिन पर मैं अपील कर रहा हूं कि I T O ने ये सही नहीं किया, ये डिडक्शन गलत डिसअलाउ किया, इनकम गलत कंप्यूट करी, नोटिस सही नहीं सर्व किया, ऐसे ग्राउंड उठाते हैं। कई बार कोई ग्राउंड अगर हमसे अपील में लाने से छूट गया है तो सर आपको एडिशनल ग्राउंड लाने की भी रिक्वेस्ट लगाने की परमिशन होती है। और चौथी बात sir, whether personal hearing is also possible, prima facie answer to this question my dear friends is nil. लेकिन जो अपीलेट स्कीम आई है सर, फेसलेस अपीलेट स्कीम, उसमें व्यवस्था है कि चीफ कमिश्नर या डायरेक्टर जनरल किसी विशेष परिस्थिति में असेसी को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग या वीडियो टेलीफोनी के थ्रू पर्सनल हियरिंग की भी अनुमति दे सकते हैं। तो ये चार इंपॉर्टेंट पॉइंट सर आपके शायद किसी काम के रहे। तो मैं आशा करता हूं दोस्तों ये पर्टिकुलर वीडियो faceless appeals पर आपके लिए यूजफुल रहेगी। यदि आपके फेसलेस अपील से कोई रिलेटेड क्वेरीज हो तो आप मुझे लिखें, मैं उनका उत्तर देने की भरपूर कोशिश करूंगा। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।